होली रंगों का त्योहार है और रंगों के इस्तियोहार पर मानो कोरोना कुंडली मार कर बैठा हुआ है लेकिन कोरोना के अलावा कई बार रंगों के इस्तियोहार में इस्तिमाल किये जाने वाले रंग ही बड़ी परेशानिया खड़ी कर देते हैं लिहाजा रंग लगाकर होली खेलना किसी जोखिम से कम नहीं है, कैमिकल वाले रंगों से होने वाली एलर्जी आपके लिए मुसीबत खड़ी कर सकती है, आज हम आपको बताएंगे कि आखिर आप कैसे कोरोना काल में घर में बैट कर भी आसानी से रंग बना सकते हैं, हरा बनाने के लिए तो आपको जादा मेहनत करने की जरूरत भी नहीं है, बस आपको ये करना है कि पालक, धनिया और पुदीने के पत्ते को अच्छे से कूट कर पानी के साथ मिलाकर पेस्ट बनाना है, अगर आप गीला रंग बनाना चाहते हैं, तो इसमें मेहंदी मिलाकर बड़े प्यास की मदद से कर सकते हैं, आपको प्यास को पानी में उबालना है, उबालने के बाद प्यास का पानी नारंगी रंग में बदल जाएगा, आप अगर सुन्दर सुगंध चाहते हैं, तो आप इसमें परफ्यूम डाल सकते हैं, खास बात है कि इस रंग से आपकी तुचा को नुकसान नहीं होगा बलकि आपकी तुचा और भी निखरेगी आप अपनी जरूरत के हिसाब से हल्दी को बेसन के अलावा आटा मैदा मुलतानी मिट्टी या फिर टेलकम पाउडर के साथ भी मिला सकते हैं लाल रंग चेहरे पर खूब निखरता है और होली के दि कि ये रंग आपकी स्किन के लिए जरा सा भी हानिकारक नहीं है आप अगर गीला लाल रंग बनाना चाते हैं तो हल्दी को पानी के साथ मिलाना है और उसमें नीमु का रस डाल दीजिए खास बात ये है कि इन रंगों पर आप पूरी तरीके से भरोसा कर सकते हैं क्यूंकि इन रंगों में कैमिकल नहीं होगा और आपकी स्किन भी खराब नहीं होगी स्पेशल रिपोर्ट एबी स्टार न्यूज